नमस्कार आप देख रहे हैं गुजरात तक और मिहाप के साथ गौतम जोशी उत्तर गुजरात की राजनीती का वो कद्दावर नेता जिसके बारे में एक समय पर कहा जाता था कि ये नेता गुजरात की राजनीती में नया इतिहास लिखेगा एक ऐसा मुकाम हासिल करेगा जिसे पाना हर कोई चाता है परवक्त बदला और इसका दाबन नेता की किस्मत भी पहले विदाय की गई और अब तो नेता जी पर बेहत ही संगीन आरोब लगे है कि नेता जी कॉंग्रेस के साथ मिलकर बाजपा को नुकसान पहुचा रहे है नाम है इस नेता का शंकर चौधरी वही शंकर चौधरी जो गुजरात सरकार में कभी मंत्री हुआ करते थे जो की अब बुद्पुर्व हो गए है पर वर्त्मान में एशिया की सबसे बड़ी बनास डेरी के चैर्मेन पत पर अभी भी शंकर चौधरी स्थापित है एक दौर था जब बनास काठा और आस पास के जिलो में शंकर चौधरी की तूती बोलती थी और चौधरी में टिकेट लेने के लिए लोग चौधरी सहब की चौखट पर भी जाते थे पर नेता जी की बढ़ती लोग प्रियता के साथ उनके राजनेतिक विरोधी भी बढ़ते गए क्योंकि शंकर चौधरी एक तरपा शाषन चलाते थे और खुद की ही करते थे जी का राजनितिक करियर दीरे दीरे गर्दिश में जाने लगा था क्योंकि उनके सारे विरोधी एक जूट जो हो गए थे पर जैसे ही सियार पाटील गुजराग बीजेपी के अध्यक्ष बने तो उम्मीद जली कि फिर एक बार शंकर चौधरी की किस्मत चमकेगी पर एन वक्त पर उनके ही बहत करीबी साथी और बनास डेरी के वाइस चेर्मेन मावजी देशाई ने शंकर चौधरी पर देर सारे संगीन आरोप लगाये है जिन में से एक आरोप यह है कि शंकर चौधरी कॉंगरेस के साथ मिलकर बाजपागो नुकसान पहुंचा रहे है मावजी देशाई के इन आरोपों के बाद सिध हो गया है कि बाजपा में अंतरूटी गुटबाजी चल रही है जिसके बारें गुजरात तक ने पहले भी बताया था और अब मावजी देशाई के शंकर चौधरी के साथ बगावती तेवर के बाद ये गुटबाजी खुल कर सामने आई है मावजी देशाई ने इसके अलावा शंकर चौधरी पर बनास देरी, बाजपा के संगठन, चुनाव समेत कई मुद्धों पर और आरोप भी लगाए थे क्या है वो आरोप? सुन्ये खुद मावजी देशाई की जुबाने चालू मेने में संकर भी चौधरी ना मार पत्रही जा है कि आपड़े परवत भी अमेत में बनने जाना साथे प्यासी एंपी छे अमें डेली ना जैर्में चोपन ने साथे बेसित करो उने बारती जंता पार्टी ना दरेक कार्य करता साथे रही अना काम करिये तो जिल्ला ने इंदर भारती जंता पार्टी जे बभिशिशन भुपकार ने इंदर साथ सीट आठ सीट अपने जित्ता आधा अब मावजी देसाई के द्वारा शंकर चौधरी पर इतने संगीन आरोप आखिरकार क्यों लगाए गए है इसको लेकर भी मन में कई सवाल उठ रहे होंगे तो इसके पीछे की बज़ा है डिसा मारकेट यार्ड का चुनाव जो की फिलहाल के लिए सरकान ने स्थगित कर दिया है और मावजी देसाई इसी मारकेट यार्ड की चैर्मेन भी है जो की चुनाव स्थगित करवाने के पीछे शंकर चौधरी और डिसा के वर्तमान मिदायक शशिकान पंडिया को जमेदार ठहरा रहे है और इसी लिए मावजी देसाई ने बताया कि इन दोनों नेताओं ने पार्टी को नुकसान पहुचाने का काम किया है और इसी लिए चुनाव फिलहाल उनके द्वारा ही स्थगित करवाए गए है और मैंने सियम विजे रुपानी, बिजेपी के अध्यक्ष, सियर पाटिल और संगठन मंत्री विखुद दलसानिया को भी इस मामली की शिकायत की है अब देखते हैं कि वे लोग क्या करते है मावजी देशाई के द्वारा जो बगावत की गई है, उससे भाजपा की जो अंद्रूणी गुटबाजी थी, वह अब खुलकर सामने आ गई है और ये गुटबाजी सर्फ जिलास्तरफरी सिमित नहीं है, बलकि ये गुटबाजी प्रदेश लेवर तक भी है और इसके बारे में कोई दो राय नहीं है, यदि आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है, तो अपनी राय हमें कमिंट वक्स में जरूर बताए और हमारे चैनल गुजरात तक को सब्सक्राइब करना है, ना बोले, नमस्कार